भारत की सामाजिक व्यवस्था आज भी वर्ण सिस्टम या ब्राह्मणवादी व्यवस्था या मनुवादी व्यवस्था के आधार पर लगातार चल रही है। भारत के संविधान में इस तरह की किसी भी व्यवस्था जो मनुष्य में विभेद पैदा करती है, मनुष्य को बांटती है, जाति के आधार पर छोटा बड़ा ऊंचा नीचा समझती है, ऐसी सभी व्यवस्थाओं को शून्य घोषित किया गया है, उनको अमान्य घोषित किया गया है, उन्हें संविधान में कोई जगह नहीं है। बाबा साहब ने संविधान लिखते समय संविधान में ऐसी व्यवस्था दी है जिसमें वन मैन वन वैल्यू, मनुष्य के मूल्य को निर्धारित किया है, जो मनुष्य के सामाजिक मूल्य होते हैं जिसमें उसे जीने का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार, बोलने का अधिकार, इस तरह की मूलभूत आवश्यकताएं हैं, उनको पूरी आजादी दी है, हर व्यक्ति को समान अधिकार दिया है। लेकिन 75 साल की आजादी के बाद भी आज संविधान पूर्ण रूप से लागू नहीं हो पा रहा। बाबा साहब ने संविधान में एक राजनीतिक स्वतंत्रता के पश्चात जो सामाजिक व्यवस्था है उस पे कुठाराघात करते हुए बाबा साहब ने स्वतंत्रता, समानता, बंधुता और न्याय के आधार पर मनुष्य को न्याय दिलाने की कोशिश की है। साथियों, ये वर्ण व्यवस्था जो भारत में स्थापित है, वो वर्ण व्यवस्था धर्म की स्थापना से, इस वर्ण व्यवस्था के कारण ये वर्ण व्यवस्था धर्म से पोषित है, तो धर्म की स्थापना से सामाजिक न्याय का मिशन पूर्ण नहीं हो पा रहा है। जो मनुष्य को जो न्याय मिलना चाहिए, सोशल जस्टिस मिलना चाहिए, इस वर्ण व्यवस्था के कारण, इस धर्म की व्यवस्था के कारण, हिंदू धर्म की व्यवस्था के कारण, ऊंच नीच की व्यवस्था के कारण ये नहीं मिल पा रहा है। इसमें सामाजिक उच्चता की भावना निहित स्वार्थ के कारण हिंदू वर्ग जो है अस्पृश्यता अथवा जातिवाद को समाप्त नहीं करना चाहते। जो हजारों साल से ये गैर बराबरी की व्यवस्था चली आ रही है, ये लोग मुट्ठी भर लोग इसको यथा स्थिति को बनाए रखना चाहते हैं। सारे सुधार की बात करते हैं, आरक्षण भी दे देंगे, सब कुछ दे देंगे, शिक्षा का भी अधिकार दे देंगे, लेकिन सामाजिक व्यवस्था या सामाजिक असमानता के लिए कोई आंदोलन आज तक इन्होंने नहीं किया और ना करेंगे, क्योंकि उस उस जो वो जो सामाजिक व्यवस्था भारत में चल रही है, ये उच्च वर्ग के लोगों को बहुत सूट करती है, वो इसको बदलना नहीं चाहते। उसी अव्यवस्था के कारण, सामाजिक वर्गीकरण के कारण, ये विषमता के कारण वो इन लोगों का शोषण करके, इन लोगों को टुकड़ों में खरीद कर, साड़ी पे, दो किलो राशन पे, तेल पे, इस तरह की मुफ्त चीजें पच्चीस पचास सौ रुपया देकर उनके वोट को खरीद कर और सत्ता में काबिज हैं। ये भारत के संविधान, जहां लोकतंत्र, जहां समानता की बात की गई है, उसे बिल्कुल नहीं मानते। कहने के लिए भारत में लोकतंत्र है, लोकतंत्र संविधान के द्वारा स्थापित किया गया है, लेकिन ये ये जो प्रजातंत्रात्मक शासन पद्धति है, इस इसको जो है कहीं भी लागू नहीं हो पा रहा। मनुवाद का जो विकल्प है, ये ब्राह्मणवाद या इस असमानता का विकल्प बाबा साहब ने बताया है, और इस जो असमानता है वो अंबेडकरवाद से ही खत्म हो सकती है। बाबा साहब के मिशन से, बहुजन समाज के संतों गुरुओं के मिशन से ही, बहुजन आंदोलन से ही मिट सकती है, समाप्त हो सकती है। बहुजन आंदोलन किसी जाति के आधार पर नहीं, बल्कि जातियों को तोड़कर बहुजन समाज बनाने का आंदोलन है। बहुजन आंदोलन लोकतांत्रिक और सामाजिक संवैधानिक मर्यादाओं के अनुकूल है। तो भारत की राजनीतिक स्वतंत्रता तभी कायम रह सकती है जब ये लोकतंत्र स्थापित हो, सही अर्थ में लोकतंत्र स्थापित हो। बाबा साहब ने भारतीय संविधान की रूपरेखा प्रस्तुत करते समय प्रजातंत्रात्मक शासन प्रणाली को भारत के लिए उपयुक्त माना था, इसीलिए उन्होंने लोकतंत्रात्मक शासन पद्धति की व्यवस्था भारतीय संविधान में की है। तो साथियों, अगर हिंदू वर्ग जो वर्ग है, हिंदू जो उच्च वर्ग है, उससे मुकाबला करना लोकतंत्र में बहुत आसान है। भारत में बाबा साहब ने संविधान के द्वारा वन वोट वन वैल्यू सामाजिक मूल्य को बनाने के लिए, सामाजिक न्याय दिलाने के लिए बाबा साहब ने वोट का अधिकार दिया है, जिस जिस वोट की कीमत सबकी बराबर है। और ये बहुजन समाज संख्या में पचासी प्रतिशत नब्बे प्रतिशत है, फिर भी आज सत्ता से दूर है, इसीलिए उसका शोषण, अन्याय, अत्याचार हो रहा है, इसीलिए जगह जगह असमानता है। और जो शोषक वर्ग है, जो शासक वर्ग है, जो पंद्रह प्रतिशत के लोग हैं, वो जो सामाजिक व्यवस्था का संचालन वर्ण व्यवस्था के आधार पर, हिंदूवादी व्यवस्था के अधिकार आधार पर ही कर रहे हैं। संविधान को उन्होंने नकार दिया है, संविधान का कहीं कोई पालन उन, उनके द्वारा नहीं की, किया जा रहा। जो वैदिक कल्चर है उसमें वर्ण व्यवस्था थी, जिसमें किसी भी वर्ण में सम्मिलित या उच्चीकरण की संभावना नहीं थी। तो ये अमानवीय व्यवस्था है। इस अमानवीय व्यवस्था को हमारे बहुजन नायकों ने समाप्त करने के लिए जो आंदोलन चलाया है, वो बहुजन आंदोलन इस व्यवस्था को खत्म करने के लिए उससे अच्छा कोई तरीका नहीं है। ये वहीं से खत्म हो सकता है। लोकतंत्रात्मक शासन पद्धति कायम रह सकती है, संविधान कायम रह सकता है, बाबा साहब और बहुजन महानायकों का मिशन कायम रह सकता है। ये जो आंदोलन है, बहुजन समाज का आंदोलन, बहुजन आंदोलन, ये बहुजन समाज पार्टी के द्वारा ही इसकी स्थापना की गई। बहुजन आंदोलन मान्यवर कांशीराम साहब ने इसका नाम दिया। आज बहन कुमारी मायावती जी के हाथों द्वारा ये बहुजन आंदोलन पूर्ण रूप से सफल है। जो बिखरे हुए लोग हैं, जो भटके हुए लोग हैं, उनसे अपील है कि वो इस आंदोलन में जुड़कर और ये गैर बराबरी विषमता वाली शासन व्यवस्था का अंत करने में सहयोग दें। जय भीम, नमो बुद्धाय।
अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।